Hello everyone, welcome again to LearnVere Deetiman तो देखिए हम लोग कर रहे हैं 7th class के question answer जिसमें आज हम 6th class को complete कर लेंगे हलाकि एक वीडियो जो है वो मैंने बनाया था और वहाँ पर हम लोगोंने 26 question complete कर लिये थे तो आज ये chapter जो है वो complete हो जाएगा तो आप लोग तयारी कर रहे हैं 2nd grade की, 1st grade की तो देखिए ये chapter बहुत ज़्यादा important है इसको बिल्कुल हलके में ना लें जिस तरीके से आप लोगोंने read की तयारी की थी और आपने बहुत अच्छे marks gain किये थे उसी तरीके से यहाँ पर भी आप करिए तो जिन बच्चों ने course लिया हुआ है तो उनकी पढ़ाई जो है वो बहुत अच्छी चल रही है क्योंकि regular जो हैं वो लोग पढ़ाई से जोड़े हुए हैं और राजिस्थान का जो इतिहास है वो पूरा ही होने वाला है तीन चार टॉपिक जो हैं वही बाकी रह गए हैं और आप लोग भी लगातार पढ़ाई करते रहिए और यदि कोई बच्चा course लेना चाहता है तो जल्दी ही लीजिए उसकी वज़े ये है क्योंकि आप लोग पीछे रह जाओगी ठीके और बाद में आप लोग course खरीदोगे तब आपके पैसे भी कर्चोंगे और समय जो इतना मुल्यवान है वो आपके पास नहीं रहेगा और फर्स्ट पेपर के बाद आपको सेकिंड पेपर भी करना होगा तो उसके लिए भी आपको समय रखना है ठीके तो इसलिए मैं आप लोगों को बार-बार इस चीज़ को बोलती हूँ कि course यदि आप लेना चाहते हैं तो अभी ले तो चलिए उसके आगे ही बढ़ते हैं महराना प्रताप का शाशनकाल रहा महराना प्रताप का शाशनकाल रहा 1572 इसवी से 1597 इसवी तक ठीके याद रखिएगा 1572 इसवी में राज सिंगहासन पर बैठते हैं और 1597 में इनकी मृत्य हो जाती है तो इनका शाशनकाल 1572 से 1597 तक रहा है इंपोर्टेंट है याद रखिएगा महराना प्रताप का जन्म कब हुआ तो इनका जन्म होता है 9 मई 1540 को कुम्बलगड में और राजगद्धी पर बैठते हैं 1572 को ठीके 28 परवरी 1572 को इनका राज जी अभिशेग होता है और उसके बाद 1597 में इनकी मृत्यू हो जाती है महराना प्रताप के माता पिता का क्या नाम था? तो इनकी माता का नाम था जयन्ता बाई और इनके पिता का नाम था राणा उदे सिंह नेक्सट दीखिए राणा प्रताप का राज अभिशेग कब हुआ? तो इनकी 28 परवरी 1572 को हुआ था इसी दिन जब इनके पिता की मृत्यों हो गई थी और उसी दिन ही इनका राज्य विशेक होता है महारणा परताप ने करशी और वनों के विकास के लिए कौन सी पुस्तक लिखवाई उन्हों ने मानव अधिकारों का हमेशा ध्यान रखा और उन्हों ने विश्व बललब नामक एक पुस्तक लिखवाई याद रखना है विश्व बललब नामक पुस्तक किसने लिखवाई? महाराना प्रतापने बीका नेर के राय सिंग का जन्म कब हुआ तो इनका जन्म 20 जुलाई 1541 इस वी को हुआ था ठीक है बीका नेर के राय सिंग का जन्म कब होता है 20 जुलाई 1541 नेक्स्ट देखिए बीका नेर के राय सिंग के पिता का क्या नाम था बीका नेर के राय सींग के पिता का नाम था राव कल्यान मल तो इनके बड़े बेटे थे राय सींग बीका नेर के राय सींग का राजी अभिशेक कम होता है तो इनका राजी अभिशेक 1574 इसरी में हुआ था वहीं हमने देखा था कि इनसे दो वर्स पहले 1572 में राजी अभिशेक होता है महाराना प्रताप का ठीक है? 1572 में महाराना प्रताप का, 1574 में वीका नेर के राय सीम का राजी अभिशेक होता है नेक्स्ट देखिए कुश्यन नमबर 35 राज पुताने का कर्ण किसे और क्यों कहा जाता है? तो दान सीलता के कारण वीका नेर के राय सीम को राज पुताने का कर्ण कहा जाता है नेक्स्ट देखिए 36 कुश्यन वीका नेर के जूनागड दूर का निर्मान किसने करवाया? वीका नेर के जूनागड का निर्मान करवाने वाले थे वीका नेर के राय सीम और यहीं पर इस पर राय सीम प्रसस्ति लिखवाई Q37. राय सिंग के प्रसित ग्रंथों के नाम क्या है? तो 1621 इस्वी में ये आमेर की गद्दी पर पैटते हैं और आमेर को अपनी राजधानी बनाते हैं। मिर्जा राजा जै सिंग किन मुगल साशकों के दर्वार में रहे? तो देखिए यहां पर जहांगीर के शाशन काल में रहे, साहजा के शाशन काल में रहे और औरंग जेब. इन तीनों मुगलों साशकों के दर्वार में रहे मिर्जा राजा जै सिंग. आमेर का शाशक बनने के बाद मिर्जा राजा जैसिंग को जहांगीर ने किस अभ्यान पर भेजा था तो बहुत ही important question है, exam में आ सकता है, चाहे आपका first grade का exam हो, second grade का exam हो तो important है, ये सभी question याद रखिएगा, आमेर का शाशक बनने के बाद मिर्जा राजा जैसिंग को जहांगीर ने किस अभ्यान पर भेजा था तो उन्होंने एहमद नगर का जो मलिक अंबर था, उसके विरुद अभ्यान पर भेजा था तो ये सबसे पहला अभ्यान होता है, एहमद नगर का जहांगीर मिर्जा राजा जैसिंग को भेजते हैं मिर्जा राजा जैसिंग के राजकवी बिहारी ने 1662 इस्वी में किस की रचना की? मिर्जा राजा जैसिंग का राजकवी कौन है? बिहारी एक तो ये कुश्यन हो गया, और राजकवी बिहारी ने 1662 इस्वी में बिहारी सत्सई की रचना की? ठीक है? याद रखेंगे इस चीज को मिर्जा राजा जैसिंग को मिर्जा की उपाधी किस ने दी? तो इनको मिर्जा की उपाधी जो है, वह सहां जाने दी थी याद रखेंगा सबसे पहला अभियान मिर्जा राजा जैसिंग जो है, जैसे ही सासन समभालते हैं आमेर का, तो सबसे पहले जो है, जो मुगल बादशा होता है जहांगीर, तो उनको सबसे पहले एहमद दगर के मलिक अंपर के गुरुद अभियान पर भेजता है, ठीक है? लेकिन इनको मिर्जा की उपादी किसने दी थी? इनको मिर्जा की उपादी दी थी? सहा जाने, ठीक है? याद रखेंगा, नेक्स्ट देखिए 43 कुशन, जैसिंग चरित्र की रचना किसने की? जैसिंग के जोर दरवारी कवी हैं, राम कवी, एक हमने देखे दे, राज कवी कौन बिहारी थे, जिन्होंने बिहारी सत्से की रचना की? और एक और कवी है ये, राम कवी, तो इन्होंने जैसिंग चरित्र की रचना की? महराज जस्वन सिंग का जन्म कब हुआ? तो इनका जन्म 1626 इस्वी में बुरहानपुर में हुआ था, याद रखिएगा जस्वन सिंग का जन्म 1626 इस्वी में बुरहानपुर में हुआ महराज जस्वन सिंग को महराजा की उपाधी किसने दी? महराजा जस्वन सिंग को महराजा की उपाधी देने वाले थे सहाजा अब आपको ये चीज याद रह जाएगी कि मिर्जा राजा जै सिंग को मिर्जा की उपाधी सहाजा ने दी, महाराजा जस्वन सिंग को महाराजा की उपाधी सहाजा ने दी, ठीक है? अब कभी आप नहीं बूलेंगे क्योंकि ये दोनों उपाधियां देने वाले कौन है पेखिये पहले तो महराजा जसवन सींग जब मुगलों का उत्रादिकारी युद होता है, अरंग जेव, दाराशिकों, इनके सबी भाईयों के बीच में उस वक्त जो जसवन सींग थे, वो किस के साथ थे? सहाजां के साथ थी लेकिन जैसें के कहने पर ये औरंग जेव के साथ हो जाते हैं ठीक है तो सहाजा औरंग जेव के खिलाफ ही था जस्वन सींग के पिता का क्या नाम था जस्वन सींग के पिता का क्या नाम था तो इनका नाम था गज सींग, याद रखिएगा गज सींग के पुत्र का नाम क्या था? जस्वन सींग जस्वन सींग के प्रमुक ग्रंत कौन कौन से हैं? तो देखिए आनंद प्रकास, सिद्दांद बोध, भाषा भूशन, प्रवोध चंद्रोदे ये सबी ग्रंथ किसके हैं? जस्वन सींग के हैं नेक्ष देखिए कुश्चन 49 महराजा राज सींग प्रथम ने मुगल उत्रादिकार युद्ध में किसका साथ दिया था? तो यहाँ पर इन्होंने औरंग जेव का साथ दिया था औरंग जेव के साथ राज सींग के बहुत ही अच्छे संबंध थे लेकिन चारू मती को लेकर इनके संबंध बिगड जाते हैं नेक्ष देखिए राज सींग ने कहां मंदिर बनवाए थे? राज सींग ने मंदिर कहां बनवाए थे? तो इन्होंने सिंगार नात द्वारा में स्रीनात जी की मूर्ती और द्वारिकादीज की मूर्ती कांकरोली रासम्मद में अंबा माता का मंदिर उदेपुर में ठीक है ये सबी कारे किसने करवाए रास सिंग ने नेक्स्ट दिखिए कुश्यन 51 है कांकरोली में रासमद जील का निर्मान किसने करवाया कांकरोली में रासमद जील का निर्मान रास सिंग ने ही करवाया था किसने कांकरोली में राज समझ जील पर संस्कृत भासा में 25 सिलाओं पर प्रसस्ती को लिखवाया जिसे की कहा जाता है राज प्रसस्ती तो रण छोड भट द्वारा यह राज प्रिसिस्ती लिखी गई थी जो कि संस्कृत भासा में थी 25 सिलाओं पर इस प्रिसिस्ती को लिखवाया गया था डेश का सबसे बड़ा सिलालेक कौन सा है? तो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है 7th class हम पढ़ रहे हैं 6th chapter और इतने इंपोर्टेंट लाइन यहां पर लिखी हुई थी जेप्टर में कि देश का सबसे बड़ा सिलालेक है राज प्रिसिस्ती ठीक है जिसको रण छोड भट द्वारा संस्कृत भासा में 25 सिलाओं पर खुदवाया गया था ठीक है याद रखिएगा नेक्स्ट देखिए कुशन 54 है सवाई जैसिंग का जन्म कब हुआ सोले सो अठासी इसवी में हुआ था और सोले सो निन्यानवे में ये गद्दी पर बैट गए थे यानि इनके पिता की जो मृत्यू जैसी होती है तो छोटी सी उमर में ही ये राज गद्दी पर बैट जाते ह है ठीक है तो देखिए हमने बात की थी कि जो सहाजा है उन्होंने मिर्जा राजा जैसिंग को मिर्जा की उपादी दी थी तो उसके बाद का समय आता है सवाई जैसिंग का तो दोनों में अंतर है याद रखिएगा सवाई जैसिंग को सवाई की उपादी किस ने दी तो इन नाहाजा ने मिर्जा राजा जैसिंग को उपादी दी थी मिर्जा की और उसके बाद जो आते हैं सवाई जैसिंग इनको उपादी देते हैं औरंगेव। जैसिंग ने नक्षत्रों की गती की गर्णा करने के लिए एक सुद्ध सारणी का निर्माण करवाया था 1725 ईस्वी में सुद्ध सारणी का क्या नाम रखा गया? इसका नाम रखा गया जीज ए मोहमत शाही ठीक है तो इनको question को बार बार देखिए बार बार वीडियो चलाइए जिससे कि यह आपको याद हो सकें जितनी बार आप इनको देखेंगे सुनेंगे वीडियो उतने ही आप लोगों को यह याद रहे पाएगा और कोई भी ट्रिक नहीं होती है किसी भी चीज को याद करने की हर चीज की ट्रिक नहीं बनाई जाती है इनको बस समझते जाएए और सिक्वेंस में ही मैं आप लोगों को करवा रही हूँ तो बहुत अच्छे तरीके से यह आपको याद भी रह जाएंगे सवाई जैसिंग ने जोतिस विद्या के अध्यन के लिए जैसिंग कारिका लिखा ठीक है जैसिंग कारिका ग्रंत लिखा था नेक्स्ट देखिए सवाई जैसिंग ने जोतिस के अध्यन के लिए जंतर मंतर नाम से पांच बैद सालाएं बनवाई थी ठीक है से पांच जो हैं वो आप याद रखें और यहां एक जो है जोदपुर दे दिया जाएगा और आपसे पूछ लिया जाएगा नेक्स्ट दीखिए महाराजा सूरजमल कहां के शाशक थे तो वे भरतपुर के शाशक थे महाराजा सूरजमल के पिता का क्या नाम था तो भरतपुर के महाराजा सूरजमल के पिता का नाम था बदन सींग ठीक है और बदन सींग जो है वो बिलकुल भी सारिक तोर पर सही नहीं रहते थे तो इन्हों ने अपना राजपार जो है वो अपने बेटे सूरजमल को जल्दी सौप दिया था महाराजा सूरज मल के धरवार में मुख्य विद्वान कौन से थे कवी वर सूधन और अहराम गर्ग याद रखना है कवी वर सूधन और अहराम गर्ग तो यहाँ पर यह चैप्र आपका कंप्लीट होता है बार बार पढ़िए इस चीज को मैं बोलती रहती हूँ ताकि आपको ये चीजे याद हो सकें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू